हाय फ्रेंड्स, आप मेरे लेटेस्ट अपडेट्स अपने मेल में पाने के लिए youtube.com/hinditechtuts type करके यहाँ सब्सक्राइब बटन प्रेस करिए। अगर आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करोगे तो हर दिन मैं जो कुछ भी लेटेस्ट अपडेट्स लाता हूँ ना वो सीधा आपके मेल पर आता है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग मोबाइल ऐप का इस्तेमाल करके फेसबुक कवर्स को और यूट्यूब कवर्स को, ट्विटर के कवर्स को, लोगोस को किस तरह बनाते हैं देखेंगे। उसके लिए देखिए आपको एक लोगो पिट प्लस नाम का ऐप मिलता है, ठीक है। तो मैं इसको टैप करता हूँ। इसको टैप करते हैं आपके पास इस तरह का एक स्क्रीन आ जाएगा। इस पर देखिए आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा क्रिएट न्यू नाम का, ठीक है। तो आप क्रिएट न्यू को प्रेस करोगे ना तो देखिए आपको यहाँ एक ऑप्शंस दिखाई देंगे। उसमें आपको पूछेगा कि आप लोगो डिज़ाइन करना चाहते हो, क्या डिज़ाइन करना चाहते हो, ठीक है। तो आप जो कुछ चाहो उसको डिज़ाइन कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ लोगो प्रेस करता हूँ। लोगो प्रेस करने के बाद देखिए यहाँ ऐड न्यू आइकन है ना, इसको टैप करिए। उसको टैप करने के बाद देखिए आपको यहाँ कुछ कैटेगरीज यानी कुछ लोगोस दिखने लग जाएंगे, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ ऑल है ना, उसको टैप करके आप किसके मुताबिक एक लोगो बनाना चाहते हो, फोटोग्राफी या टेक्नोलॉजी या किस जो भी चाहे उसको वहाँ टैप कर दीजिए। टैप करते ही देखिए मैं यहाँ टेक्नोलॉजी ले चुका हूँ, ठीक है। तो मुझको क्या होगा, यहाँ टेक्नोलॉजी के रिलेटेड लो, लोगोस यहाँ लोड होना शुरू हो जाएंगे। जैसे देखिए यहाँ लोड हो रहे हैं, ठीक है। तो आपको जो भी चाहे उसको एक बार टैप करके उसमें डाल दीजिए। जैसे देखिए मैं यहाँ एक लोगो को टैप कर चुका हूँ। टैप करने के बाद ये मेरे स्क्रीन पर आ जाएगा। आने के बाद देखिए आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हो, इसके एडजस्ट प्रेस करके मूव कर सकते हो, इसका कलर चेंज कर सकते हो, बैकग्राउंड का कलर, इसका कलर, ठीक है। तो मैं यहाँ इसको टैप करता हूँ तो देखिए यहाँ कलर चेंज हो रहा है, ठीक है। बाद में यहाँ ओके बटन प्रेस करिए। ओके बटन प्रेस करने के बाद देखिए इसको घुमा सकते हो आपके मर्जी के मुताबिक, ठीक है। इसको रोटेट कर सकते हो जैसा चाहे वैसा, ठीक है। और इसको छोटा बड़ा कर सकते हो। और देखिए यहाँ इसके ब्राइटनेस को कम या छोटा कर सकते हो। करने के बाद यहाँ ओके का बटन है ना, उसको प्रेस करिए। प्रेस करने के बाद देखिए आपको यहाँ इसका बैकग्राउंड का आ, आ, कलर चेंज करने के लिए और इसको शाडो लगाने के लिए, ठीक है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस का ये बदलने के लिए, ठीक है, और इसको कलर बदलने के लिए पूछेगा। आप ओके बटन प्रेस करिए। ओके बटन प्रेस करने के बाद यहाँ ऐड टेक्स्ट पूछ रहा है, ऐड टेक्स्ट प्रेस करिए। प्रेस करने के बाद देखिए जैसे मैं यहाँ hindi techtuts टाइप करता हूँ, टाइप करके यहाँ ऐड प्रेस करता हूँ तो देखिए वो hindi का नाम यहाँ आ चुका है। आने के बाद देखिए आप जहाँ चाहें इसको वहाँ रख सकते हो और इसका फॉन्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हो। ओके बटन प्रेस कर दीजिए। प्रेस करने के बाद देखिए उसको कलर लगा सकते हो। बाद में ओके का बटन प्रेस कर दीजिए। इसको देखिए आप चाहे तो उसको घुमा भी सकते हो, जैसे चाहे वैसा एक इसको घुमा सकते हो, ठीक है। घुमाने के बाद ओके बटन प्रेस कर दीजिए। और इसको देखिए आर्क के जैसे रोटेट करना चाहते हो तो इसको इस तरह भी रोटेट कर सकते हो, ठीक है। और देखिए ओके बटन प्रेस करने के बाद इसको भी आप शाडोस लगाना और इसको मूव करना चाहते हो तो मूव भी कर सकते हो। करने के बाद ओके बटन प्रेस करते ही देखिए आप इसको बैकग्राउंड कलर चेंज करने के लिए कहेगा। आप देखिए यहाँ जो इस बैकग्राउंड का कलर ऑप्शन है ना, उसको प्रेस करके कौन सा कलर बैकग्राउंड पे लगाना चाहते हो उसको लगा सकते हो। जैसे मैं इसको आ, कौन सा भी एक कलर लगा देता हूँ। आप चाहते हो तो आपके पिक्चर्स रहते हैं ना, उसको भी आप बैकग्राउंड पर लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ देखिए ये सब होने के बाद ये ओके का बटन है ना, उसको प्रेस कर दीजिए, ठीक है। तो देखिए मैं मर्जी में आए जैसा बनाया है, तो आप एक आ, प्लान लगाकर आसानी से एक माइंड में एक लोगो सेट करके बनाओगे ना तो आपको अच्छा लोगो करने के लिए, डिज़ाइन करने के लिए ये ऐप यूज़ हो जाएगा, ठीक है। तो आप देखिए इसको डाउनलोड कर सकते हो जेपीजी में, पीएनजी में, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन प्रेस करिए, फेसबुक के जरिए, ट्विटर के जरिए, गूगल प्लेस के जरिए, व्हाट्सएप के जरिए इस वीडियो को शेयर करिए। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना मत भूलिए। Thank you.